Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, आप यहां पर देख सकते हैं Patna High court ने Bihar के सभी विश्वविद्यालय को दिया कड़ा चेतावनी, रिजल्ट सही समय पर दें नहीं तो बंद कर दे University. क्या कुछ अपडेट निकलकर सामने आई है, चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक एक करके बताते हैं। फ्रेंड, आप सभी ने देखा होगा कि Bihar के सभी University का एक ही हाल है। एक तो समय पर एग्ज़ाम नहीं होता है, समय पर एग्ज़ाम भी होता है तो उसका रिजल्ट आने में बहुत दिनों का वक्त लग जाता है। इसको लेकर के Patna High court ने कड़ा ऐतराज जताया है तथा सभी विश्वविद्यालय को कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की बात कही है। चलिए फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या कुछ अपडेट निकलकर सामने आई है। फ्रेंड, वीडियो को शुरू करेंगे उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली सारी अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिले। फ्रेंड, आप यहां पर देख सकते हैं Bihar के विश्वविद्यालय में परीक्षा और रिजल्ट के लेट पर Patna High court नाराज, चीफ जस्टिस बोले छात्रों को समय पर रिजल्ट नहीं दे सकते तो बंद कर दीजिए University. आप यहां पर देख सकते हैं परीक्षा लेने और रिजल्ट में देरी से छात्रों के भविष्य पर असर पड़ रहा है। याचिकाकर्ता के अधिवक्ता ने बताया कि राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों द्वारा छात्रों की परीक्षा ली जाती है। एक तो विश्वविद्यालय के शैक्षणिक सत्र ऐसे भी विलंब से चल रहे हैं, परीक्षाएं भी निर्धारित समय से नहीं ली जा रही है। ये बहुत ही बड़ी बात है, छात्रों के करियर पर बहुत ज़्यादा इसका असर पड़ रहा है। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं Patna High court ने राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों द्वारा परीक्षा समय पर नहीं लेने और छात्रों की डिग्री निर्गत करने में हो रही विलंब पर कड़ी ऐतराज जाहिर की है। चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने विवेक राज की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि छात्रों का भविष्य इस तरह से खराब नहीं होना चाहिए। नाराज चीफ जस्टिस ने मौखिक टिप्पणी की है, अगर समय पर रिजल्ट नहीं दे सकते तो बंद कर दीजिए University. छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने की इजाज़त University को नहीं दी जा सकती। यहाँ पर बहुत ही बड़ी बात कही गई है। विवेक राज ने यह पीआईएल दायर किया है, जिसमें राज्य के तमाम University के लचर रवैये को लेकर सवाल उठाया गया है। फ्रेंड, उम्मीद है जिन जिन University का रिजल्ट लेट है अब सही समय पर आ जाएगा, क्योंकि पटना के हाई कोर्ट ने बहुत ही बड़ी चेतावनी दे डाली है। उम्मीद है आगे से University अपने रवैये में सुधार करेगा और सभी सेशन को रेगुलर करने का कोशिश करेगा और सही समय पर रिजल्ट देने का कोशिश करेगा। चलिए फ्रेंड, ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाएं ताकि आने वाली सारी अपडेट आप सभी को सही समय पर मिल सके। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।